आप सुन रहे हैं एहसास, नमश्कार, मैं हूँ नंदीता बसू आज से मैं सिक्षप्रत घत्नाओं और सिक्षप्रत कहानियों की सिरीज शुरू कर रही हूँ सिक्षप्रत का मतलब तो आप जानते ही होंगे, moral values से related वो हो सकता है मैंने कहीं पढ़ी हो, या सुनी हो, या मैंने ही लिखी हो मेरा ये मानना है कि इनसान को हमेशा स्वाप्रेरित यानि self-motivated होना चाहिए मगर कई बार हालात ऐसे हो जाते हैं कि हमारी प्रेणा भी नाउमीद होने लगती है उस वक्त हमेशा कुछ भी प्रेणा दायक या motivational सुनना चाहिए या देखना चाहिए तो चलिए शुरुआत करते हैं एक छोटी सी प्रेणा दायक घटना या कहानी मान लेजे जीवन को आत्मसाथ करने वाली कहानी एक गाए घास चड़ने के लिए एक जंगल में चली गई शाम धलने के करीब थी उसने देखा कि एक बाग उसकी तरफ दबे पाउं बढ़ा है वह डर के मारे इधर उधर भागने लगी वह बाग भी उसके पीछे दोडने लगा दोडते हुए गाय को सामने एक तालाब दिखाए दिया गपराई हुई गाय उस तालाब के अंदर घुज गई वह बाग भी उसका पीछा करते हुए तालाब के अंदर गुजग्या तब उन्होंने देखा कि वह तालाब बहुत गहरा नहीं था उसमें पानी कम था और वह कीचड से भरा हुआ था उन दोनों के बीच की दूरी काफी कम थी लेकिन अब वह कुछ नहीं कर पा रहे थे वह गाय उस कीचड के अंदर धीरे धीरे धसने लगी और वह बाग भी उसके पास होते हुए भी उसे पकड नहीं पा रहा था वह भी धीरे धीरे कीचड के अंदर धसने लगा दोनों ही करीब करीब गले तक उस कीचड़ के अंदर फस गए दोनों हिल भी नहीं पा रहे थे गाए के करीब होने के बावजूद वो बाग उसे पकड़ नहीं पा रहा था थोड़ी देर बाद गाए ने उस बाद से पूछा क्या तुम्हारा कोई गुरू या मालिक है बाग ने गुराते वे कहा मैं तो जंगल का राजा हूँ मेरा कोई मालिक नहीं मैं खुदी जंगल का मालिक हूँ गाए ने कहा लेकिन तुम्हारी उस शक्ती का यहां पर क्या उप्योग है उस बाग ने कहा तुम भी तो फस गई हो और मरने के करीब हो तुम्हारी भी तो हालत मेरी जैसी ही है गाएने मुस्कुराते हुए कहा बिलकुल नहीं मेरा मालिक जब शाम को घर आएगा और मुझे वहाँ पर नहीं पाएगा तो वह ढूरते हुए यहां जरूर आएगा और मुझे इस कीचड से निकाल कर अपने घर ले जाएगा तुम्हें कौन ले जाएगा थोड़ी ही देर में सच में ही एक आदमी वहाँ पर आया और गाए को कीचड से निकाल कर अपने घर ले गया जाते समय गाए और उसका मालिक दोनों एक दूसरे की तरफ वितग्यता पूर्वक देख रहे थे वे चाहते वे भी उस बाग को कीचड से नहीं निकाल सकते थे क्योंकि उनकी जान के लिए वो खत्रा था वो बाग को ही छोड़कर अपने घर चले गए यहाँ पर गाए समर्पित रिदय का प्रतीक है बाग हमारा एहंकारी मन है और मालिक इश्वर का प्रतीक है और कीचड यह संसार है जिसमें हम सभी गले तक फसे हुए है और जो शंगर से वो हमारे अस्तित्व की लड़ाई है किसी पर निर्भर नहीं होना अच्छी बात है लेकिन मैं ही सब कुछ हूँ मुझे किसी के सहेयों के आवश्यक्ता नहीं है यही एहंकार है जिसे हम एगो कहते हैं और यहीं से बिनाश का बीजारोपन हो जाता है इश्वर से बड़ा इस दुनिया में सच्चा हिताशी कोई नहीं होता है क्योंकि वही अनेक रूपों में हमारी रक्षा करता है सदेव प्रसन और आशावान रहिए जो प्राप्त है वो परियाप्त है धन्यवाद मुझे सुनते रहने के लिए आपको अगर मेरी ये शुरुआत अच्छी लगी तो कमेंस में जरूर बताईएगा और मेरे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा आप अगर फेस्बूक या इंस्ट्राग्राम या मेल में मुझे से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इन सभी का लिंक दिया है तो मिलते हैं बहुत जल्दी कुछ नया और खास लेकर सब तक के लिए अगर दिया